Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गुरुवार का दिन है और अभी जो है दोपहर के बारह बजने वाले हैं। बारह भी बजा नहीं है क्योंकि मैं ग्यारह बजे तक मैंने सारा काम वगैरह अपना ख़त्म कर लिया है सुबह वाला। उसके बाद कपड़े धोए थे, कपड़े भी लगा ही दिए थे, उसको सूखने के लिए डाले थे। तो अभी जो है मतलब टाइम हो रहा होगा वही साढ़े ग्यारह या पौने बारह हो रहा होगा। तो बस यहाँ पे आ गई हूँ छत पे कपड़े डालने। धूप तो खूब अच्छी हुई है, लेकिन कपड़े डालने के कुछ देर बाद ही ना एकदम धूप ख़त्म हो गई, मौसम बिल्कुल ख़राब हो गया। तो आज गुरुवार के दिन तो वैसे मैं कपड़े नहीं धोती हूँ, लेकिन जो है कल भी मैंने कोई कपड़े नहीं धुले थे। और मंगलवार के दिन भी मैं जो है चली गई थी हॉस्पिटल, तो उस दिन भी कपड़े धोने वाला काम रह गया था। बाकी के काम तो मैंने निपटा दिए थे, सुबह कपड़े धोने नहीं हुए थे और आने में मुझे थोड़ा लेट हो गया। तो दो दिन के कपड़े हो गए जो है, तो फिर सोचा ना कि आज साफ़ कर देती हूँ क्योंकि कल शुक्रवार है तो उस दिन मुझे फिर जो है व्रत रहना है तीज का, तो व्रत में भी ना उतना काम हो नहीं पाता है, तो फिर आज जो है कर लेती हूँ। तो इसी वजह से आ, सारे कपड़े जो है मैंने आ, कुछ जो है मशीन में डाले थे और कुछ जो हाथ से धोने थे उसको हाथ से धुला। तो उसमें से जो है लाइट भी बीच में कट गई, तो कुछ ऐसे ही ऊपर ला के इसी वजह से मैंने डाल दिया कि ऊपर जो है अच्छे से सूख जाएंगे, लेकिन एक भी कपड़ा सूखा नहीं, सब मैंने फिर बाद में नीचे ले आके फैला दिया। मौसम बहुत ख़राब हो गया था। तो बस उसके बाद आ गई हूँ फिर से किचन में। तो आज ना किचन में मुझे मतलब कुछ काम जो बहुत इधर मतलब एक हफ्ते से ही काम दिमाग में चल रहे थे, सामान भी मैंने मंगा लिया था, लेकिन तबीयत ख़राब होने की वजह से ना जो ज़रूरी काम थे, जो daily routine वाले काम थे वो तो हो रहे थे, बाकी और काम मुश्किल हो रहा था करना। तो ड्राई फ्रूट्स मैंने मंगाए थे, आपको दिखा बताया था शायद दो तीन दिन पहले वाले ब्लॉग में, आ, इसके लड्डू बनाने हैं। और ये सब बनाना होता है ना तो थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब इसके लिए ना बिल्कुल फ्री टाइम लेके ही बनाना पड़ता है। और सुबह शाम के कामों में ही इतनी बिजी थी, थकान की वजह से फिर नहीं हो रहा था। तो आज मैंने मूड बनाया कि नहीं, अब सामान आके रख ही गया है ना तो इसको बना देती हूँ। तो इसमें सामान में मैं क्या-क्या यूज कर रही हूँ देखिए, मूंगफली तो मैंने भून लिया है क्योंकि मूंगफली भी ख़त्म हो गया था तो उसका जो है मुरमुरे में यूज करना है, उसके लिए उसको भी भून लिया है। बाकी लड्डू बनाने के लिए मैंने मखाने भुने हैं, उसके बाद जो है तिल, सफ़ेद तिल, और ये अलसी के बीज हैं जो है हम लोग तीसी भी बोलते हैं उसको, जो है फ्लैक्स सीड वो है, और ये है जो है सीड्स हैं कुछ, इसमें जो है ये पंपकिन सीड है, सनफ्लावर सीड है और चिया सीड, ये तीनों सीड लिया है मैंने। तो जैसे जैसे ठंडा होते जा रहा है ना सबको जो है वो भी करते जा रही हूँ, पीसते जा रही हूँ। और इसमें जो है अखरोट, बादाम और ये काजू, ये तीनों मिक्स किया है। मीठे के लिए इसमें खजूर डालूँगी, मीठा वगैरह गुड़ या चीनी नहीं डाल रही हूँ। जैसे खजूर नहीं रहता तो गुड़ भी हम डाल सकते हैं, चीनी भी डाला जा सकता है, लेकिन वही है कि बिल्कुल मतलब ना इधर जो है मैं ये अपने लिए ही स्पेशली मैंने मंगाया हुआ है, अपने लिए ही बना रही हूँ। खाएंगे तो सभी लोग, जैसे घर में अगर कुछ बन जाता है ना तो, और हम औरतों का क्या है ना कि हम अपने लिए, सिर्फ अपने लिए नहीं कर सकते हैं, सारे मतलब होता है ना कि सभी लोग जो है खाएं पिएं, तो ऐसा तो है नहीं कि हम अकेले ही खा लेंगे। लेकिन मैंने ये स्पेशली अपने लिए ही मंगाया है क्योंकि आजकल मुझे इतनी ज़्यादा वीकनेस हो गई है ना। और होता क्या है कि हम सबको जो है खाना पीना टाइम से दे देते हैं, कर देते हैं, लेकिन अपने लिए ना कुछ करना मतलब आलस जैसे लगता है। तो आजकल मेरा रूटीन भी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है सुबह खाने पीने का, तो इसकी वजह से ना मैंने इसे मंगाया, ये लड्डू बनाऊंगी और सुबह जो है बना बनाया रहेगा ना तो सुबह एक लड्डू खा के जो है पानी पी लिया तो सुबह का हो जाएगा। ऐसे ड्राई फ्रूट्स भिगाना, फिर उसको जो है मतलब रोज़ रात को भिगाना ध्यान से, फिर सुबह खाना, थोड़ा सा वो लग रहा था, तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा और फ़ायदा उतना ही करेगा और टेस्टी भी रहेगा, तो इसमें मतलब ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि इसे ही बना देती हूँ। तो सामान जितना मैंने मंगाया था ना उसमें सारा सामान यूज नहीं हुआ है, कुछ चीज़ें तो जैसे खजूर पूरा मैंने इसमें डाल दिया है, घी सिर्फ तीन से चार चम्मच डाला हुआ है, ज़्यादा घी नहीं डाला है। तो बहुत ही हेल्दी बनाया है, बिल्कुल भी इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो नुकसान करे। हाँ, लेकिन डेली सिर्फ एक लड्डू ही इसको हम खा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं, मतलब उससे ज़्यादा क्वांटिटी ना नुकसान भी कर सकती है। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को पीस के मैंने देखिए मिक्स किया और यहाँ पे बरामदे में आके ना सारे लड्डू बैठ के बनाए। टाइम काफ़ी लग गया, दिखने में तो लगता है ना कितना जल्दी जल्दी सारा काम कर दिया जो है, लेकिन जो है बहुत समय हो गया। और ये टाइम ना जैसे मेरा रेस्ट करने का टाइम होता है दोपहर के टाइम, मतलब कुछ भी हो खाना पीना सारा काम ख़त्म करने के बाद एक आध घंटे मैं रेस्ट ही करती हूँ, एक से डेढ़ घंटे। जैसे ऐसा नहीं है कि सिर्फ नींद ही लेती हूँ, सोती हूँ, बाकी काम कोई नहीं करती हूँ। एडिटिंग वगैरह का काम भले ही हो जाता है उसी में तो, लेकिन आज ये मुझे बनाना था और मैंने दिमाग में बना लिया था कि आज ये सारे काम जो है, कुछ और काम है जो है, इन सबको ख़त्म कर दूँगी ताकि मुझे कल परसों जो है कोई काम इस तरह का न रहे, क्योंकि कल फिर ना निर्जल व्रत पूरा दिन रहना है जो है तो निर्जल व्रत में दिक्कत हो ही जाती है, मुझे थोड़ी दिक्कत हो जाती है और व्रत के बाद भी समस्या होती है एक दो दिन तो फिर एक्स्ट्रा काम नहीं हो पाएगा। तो इस वजह से दिमाग में बनाया था कि ये सारे काम जो है मैं आज ख़त्म कर लूँगी। तो वही लड्डू बनाने के बाद मैंने रख दिया उसे जो है भर के डब्बे में, एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दिया है। और उसके बाद ना थोड़ा सा रेस्ट करने चली गई। बहुत ज़्यादा तो टाइम था नहीं, करीब दो तीन बज ही गए थे। तो बस थोड़ा सा मतलब हो रहा था ना, रोज़ की आदत रहती है ना तो बिल्कुल जैसे लग रहा था कि आँख बंद हो जाएगा। तो थोड़ा सा रेस्ट करने गई। मौसम इतना ख़राब हुआ था ना कि लग रहा था अब तब बारिश हो जाएगी। बारिश हुई तो नहीं, लेकिन सिर्फ बादल जैसे हुआ था। तो इस वजह से भी ना अच्छे से नींद नहीं आती है कि कब बारिश हो जाए तो बाहर जो कुछ भी रखा हुआ है सब मतलब भीग जाएगा। तो वही उठी, थोड़ा सा मुँह धोया और कंघी वगैरह की। उसके बाद वही पापा के लिए चाय बनाई, पोहा बनाया, उनको दे दिया। उसके बाद फिर से लग गई हूँ। तो आज जो है ये सारे सामान, ग्रॉसरी का सामान जो है कल ही आया था, तो कुछ सामान तो मैंने रख दिए थे, कुछ जो है फ्रिज में रखने थे और कंटेनर वगैरह में भरने थे। और जो आज ड्राई फ्रूट्स का लड्डू बनाया उसमें जो भी बचा हुआ है ना उसको फ्रिज में ही रखूँगी, बाहर रखूँगी तो वो ख़राब हो जाएगा। तो ये सब काम भी मुझे निपटाने थे। तो बस यहाँ पे निकाल लिया है। ये नीचे जो बास्केट होती है इसी में मैं सारे सामान रखती हूँ और देख भी रही थी कि क्या मुझे जल्दी यूज करना है, किसकी ज़रूरत जल्दी होगी और किसकी बाद में होगी, तो उस तरह से सारा कुछ रखती हूँ तो सही रहता है। तो बस यहाँ पे जो सामान वगैरह आया था वो भी, और जो बचे हुए ड्राई फ्रूट्स थे ना, सीड्स वगैरह, तो उनमें जो है मैंने वो मार दिया है, स्टेपलर लगा के जो है रख दे रही हूँ कि दोबारा बनाना रहेगा तो सही रहता है, फ्रिज में बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो बस इन सारे सामानों को रख दिया है। और दो तीन चीज़ें जो इसमें भरनी है, बेसन जैसे ख़त्म हो गया था तो बेसन को भी भर दे रही हूँ। इसका डब्बा भी मैंने आ, कल कल शाम को ही धुला था जो है, तो ये भी सूख गया है तो इसको भर दिया। और चना दाल है, मटर है, इन सबको भरना है। बाकी और चीज़ें अभी ना कुछ कुछ चीज़ें हैं अभी बची हुई डब्बे में, तो वो सब ऐसे ही रखी हूँ, जैसे जैसे ख़त्म होगा वैसे वैसे भर दूँगी जो है। आज सुबह से जो है ना मैं मतलब काम में ही लगी हुई हूँ। सुबह का काम जो है सारा ख़त्म किया, और जबकि सुबह भी ना मैंने सारे काम जल्दी जल्दी ही ख़त्म किए कि दोपहर में मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलेगा तो ये सारे काम मैं निपटाऊँगी।
लेकिन फिर भी जो है आ, कितना भी जल्दी करें काम ज़्यादा रहता है। और ना महीने में एक आध दिन ऐसा हो जाता है, एक दिन या दो दिन ना पूरा किचन जो है सारे सामान को देखना रखना, और जब ग्रॉसरी आती है तो उस दिन भी जो है पूरा चेक करना होता है क्या ख़राब हुआ, क्या ख़त्म हुआ, कैसे भरना है, तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे सारे डब्बे वगैरह भर के रख दिए हैं मैंने और पूरा किचन भी समेट दिया। किचन भी ना ऐसे ही फैला हुआ मैंने छोड़ दिया था, बिल्कुल भी वो लड्डू बनाने के बाद ना बिल्कुल हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं अब बस मतलब नींद जैसा बहुत ज़्यादा नींद लग रही थी। तो जाके वही दस पंद्रह मिनट या बीस मिनट ऐसे ही मैं आ, ले लेट गई थी, लेकिन उससे ही ना थोड़ी सी एनर्जी आ गई। मतलब दोपहर में ना थोड़ा सा भी हम आधा घंटा भी अगर थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं, जैसे कहते हैं ना नैप, थोड़ी सी नींद ले लेते हैं ना, तो फिर से मतलब जो है एनर्जी आ जाती है, थकान ख़त्म हो जाती है, फिर हम काम अच्छे से करते हैं। तो सारा सामान वगैरह रखने के बाद यहाँ पे जो है ये मुरमुरे भून ले रही हूँ, तो ये भी ख़त्म हो गया था और ये भी कई दिन से ख़त्म हुआ था, लेकिन मुरमुरे था ही नहीं, नहीं तो इसको मैंने पहले ही तैयार कर दिया होता। लेकिन मुरमुरे ये कल रात को लेके आए, तो अब आज ही इसे भून के रखना था। और इसका भी ये होता है ना कि जब भी इन लोग को चाय वगैरह पीना हुआ और कभी भी मन कर दिया तो फिर नहीं रहता है ना तो अच्छा नहीं लगता, तो इस वजह से भून के डब्बे में भर के रख देती हूँ कि जब जिसको खाना हो तो वो खा लेगा। तो आज वही काम मैंने निपटाया कि मतलब एक दिन का काम कर दिया ना, तो अब हफ्ते भर महीने भर जो है थोड़ा रेस्ट रहेगा। ग्रॉसरी वगैरह भी सब सेट कर दिया है, बाकी तो जो जो ख़त्म होता रहेगा बस पैकेट निकालना है, खोलना है ऐसे और भरना है जो है डब्बे में, इतना ही करना रहेगा। मुरमुरे वाला काम भी हो गया। लड्डू वाला तो मतलब ऐसे हमेशा नहीं बनाती हूँ, लेकिन अभी जो है इधर अभी स्टार्ट किया है मैंने ड्राई फ्रूट सबका जो है सुबह मैं देती हूँ ना, वो अब बंद कर दूँगी। जैसे मैं और ये दोनों लोग तो नहीं खाएंगे, तन्मय को देती हूँ तो तन्मय के मूड के ऊपर है, अगर उसको लड्डू पसंद आएगा सुबह खा लेगा तब तो ड्राई फ्रूट्स अलग से देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और अगर नहीं खाएगा तो फिर सुबह उसको दूंगी, इस तरह से होगा। नहीं तो हम लोगों का यही है, मेरा और इनका, कि हम लोग सुबह जो है ब्रश वगैरह करने के बाद जैसे चाय पीने से पहले एक एक लड्डू ही खाएंगे। तो बस मुरमुरे वगैरह भी मैंने पूरा तैयार कर दिया, वही मखाने मूंगफली तो वही दोपहर में ही भून लिया था, तो ज़्यादा टाइम लगा नहीं मखाने वगैरह में, वो सब हो गए। और बाहर आप देख रहे हैं ये विंडो जो है ना उजाले से मैंने मतलब दोपहर से स्टार्ट किया था ये ये वाला वीडियो, और जो है अभी बिल्कुल अंधेरा बाहर हो गया है। तो आज मुझे बनानी है पनीर की सब्ज़ी, तो उसके लिए यहाँ पे तुरंत जो है यही इसी टाइम जो है सामान रखते हुए ना तुरंत मैंने ये भी डाल दिया कि ये भुन जाएगा ना तो उसके बाद जो है फिर सब्ज़ी बनाने में टाइम नहीं लगेगा। तो वही प्याज, टमाटर, लहसुन, मिर्च और चार पांच काजू डाल दिए हैं और नमक डाल दिया है। तो बस उसके बाद जो दो तीन कपड़े सूखे हुए थे उनको मोड़ ले रही हूँ। बाकी तो सारे भीगे ही हैं, अच्छे से सूखे नहीं, क्योंकि क्या हुआ ना कि मशीन में सारे कपड़े मैंने नहीं सुखाए थे, लाइट कट गई थी इस वजह से। अगर मशीन में पूरे कपड़े सूखे रहते ना तो सारा सूख गया होता, एक आध घंटे तो धूप थी ही, लेकिन नहीं सुखाने की वजह से गीला ही सारा रह गया। तो अभी ये ठंडा भी हो गया है तो इसको भी भर दे रही हूँ। अभी सब्ज़ी बनाना मैंने स्टार्ट नहीं किया है तो बस अब इसके बाद जो है बनाऊंगी। और पापा के लिए अलग से बनाऊंगी क्योंकि वो ना पनीर की सब्ज़ी नहीं खाते हैं, तो उनके लिए जो है वो बनाऊंगी तोरी की सब्ज़ी और रोटी बनेगा। हम लोगों के लिए तो पूड़ी बनेगा, लेकिन उनके लिए सादा खाना ही बनेगा। तो बस अभी यहाँ पे खाना वगैरह मैंने बना लिया है, देखिए। आ, तो ये हम लोगों की थाली है, मेरी और इनकी। तन्मय को दिया है मैंने, वो खा रहा है, और पापा को पहले ही दे दिया, उनके लिए सबसे पहले बना दिया था सब्जी रोटी, तो उनको बना के दे दिया। हम लोगों को थोड़ा सा लेट हो गया, तो वही हम लोग लेट भी खा लेते हैं, लेकिन पापा का वही रहता है साढ़े आठ पौने नौ तक उनको खाना चाहिए होता है, उससे ज़्यादा मतलब लेट नहीं होना चाहिए उनके खाने में। तो होता है ना कि उनको पहले दे दो बना के, उसके बाद हम लोग तो थोड़ा लेट भी खा लेंगे। तो बस यहाँ पे लेके बैठ गई हूँ। और पनीर का सब्ज़ी वगैरह इसलिए आज बनाया ना कि कल जैसे व्रत रहना है तो थोड़ा सा रहता है ना कि कल व्रत पूरे दिन रहना है, निर्जल रहना है, तो रात को थोड़ा सा अच्छे से खाना वगैरह टेस्टी खाना रहता है तो सही रहता है। तो खाना पीना होने के बाद अब बस जो है किचन क्लीन करना है, तो सारा बर्तन वगैरह सब कुछ समेट लिया है। तो आज का पूरा दिन ना किचन में ही खड़े खड़े बीत गया, थोड़ा बस बीच बीच पाँच दस मिनट इधर उधर मैंने किया है, नहीं तो लगातार मैं सुबह से लगी हुई हूँ। मतलब सुबह का काम ख़त्म करना, उसके बाद फिर से दोपहर से मैंने स्टार्ट किया, और अभी जो है रात के करीब साढ़े दस ग्यारह बज गए थे मुझे खाली होने में। लेकिन ये तसल्ली थी कि आज बहुत सारे काम निपटा लिए, जो सोचा था मैंने कि नहीं आज ये सारे काम ख़त्म करूँगी तो वो सारे काम ख़त्म हो गए। तो ये तसल्ली था कि चलो काम तो पूरा हो गया। तो अब जो है कल दो दिन तो मुझे इन सब कामों के बारे में बिल्कुल सोचना नहीं है, और डेली वाले काम तो जैसे जो होते हैं वो होते ही रहेंगे। तो बस सारा किचन वगैरह सब कुछ क्लीन कर लिया है और वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for.